हेलो अबरिबन आज मैं आप लोगों को एक ऐसी स्टोरी शेयर करने जा रहा हूं जो कि होंटेड है और ये जो घटना घटित हुई थी मेरे एक दोस्त है उसके टीचर के साथ ये हुआ था अब हुआ क्या था ये बात है 2011 की अब उस टाइम क्या है कि जो ये टीचर थे ये अ अब क्या है कि यार ये बैचिलर थे उस टेम अब बैचिलर से लिए यह सर्ज कर रहे थे तो आप लोगों को इनके एक फ्लेट किये लेकिण उनको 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 एक अपात्मेंट दिखा और अपात्मेंट में एक फ्लेट खाली था तो वह वहां पर मालिक से बात करने गए तो उनको तो व Great है बहुत आसानी से मिल गया ठीक है तो उस फ्लेट सर्सुंत है अन्हों नेоловियस जोलार कि हमें कोई दिक्कत निया बैचिलर हो या नहीं हो हम उससे कोई मतलब नहीं है आप आप यहां पर आप यहां पर रह सकते हैं तो आसनी से वह फ्लेट उनको मिल गया और वो थोड़ा अपना सामन वगिरा रेखा उन्हों सेट हो गए महाँ पर और सेट होने के बाद उ तक उनके साथ कुछ भी नहीं होता है सब कुछ एकदम सही चलता है अब बात है कि कुछ दिन बाद जब वो रात को सो रहे होते हैं तो उस ताइम क्या होता है कि उनको एक सपना आता है सपने में कोई उनके चेहरे के एकदम नजदिक कोई आ जाता है चेहरे के एकदम फिर रहा है ठीक है अब जैसे यह आब देखो कि जैसे कि उनको लगता है कि उनकी चरह कोई हाथ फिरा तो एक दम से सडंडली जाते हैं ठीक है तो यह जो जगेट यह इस शोग वाला जगना मतलब एक दुपर शोग हुआ और जग गए और एक नॉर्मल वाला जगना होता है कि थीक है वह अपन जग पानी पी यह वाश्रूम गए और वह वाश्रूम जा करके वापस सो गए वह नोर्मल जगना उसमें दोबारा आपको नींद आ जाती है अब देखते हैं थोड़ी त हो जाएगी तो अन्होंने रहा रात के दो बज़ रहे थे मैं जब रात के दो बंज रहे थे उन्होंने सब चरई ख़ो ठीक है कोई दिक्त नहीं है कल की जो मैरी क्लास में cob अब मैं प्रीपरेशन कर लेता हूं तो वो अपना study table है study table पर जाकर के बैठ जाते हैं और उनकी study table थी वो उस side थी और सामने एक gate खुआ करते था और gate हो क्या है कि जब वो सोते थे तो gate खोल के सोते थे तो रूम का gate खोल के सोते थे बाहर का तो यार obvious वाटे सब gate लगाएंगे लोग करेंगे जो रूम का गेट था, उनके फ्लेट में जो एक रूम था, वो गेट खोल के सोया करते थे, और इस सैड उनकी स्टडी टेबल रखा करती, रख्यू ही रेती थी, तब क्या हो कि उन्होंने सोचा कि यार, नेक्स क्लास के लिए हम प्रिपरेशन कर लेते हैं, तो वहाँ पर जा हुआ है, ठीक है, तो ऐसा था, अब होता है कि उनको ऐसा फिल होता है कि पीछे से उनको कोई देख रहा है, पीछे से उनको कोई देख रहा है, जब यार, हम लोगों को ऐसा फिल होता है, तो जैसे उनको ऐसा फिल होता है, पीछे से उनको कोई देख रहा है, तो उन्होंने तो अब दूसरे ही दिन अब दूसरे दिन क्या कि अपने क्लास वगेरा करके वह श्याम को अपिस घर पर आते हैं और रात के सम्तिंग आठ यह साड़े आठ बज रहे थे रात के रहना तो उनके अपार्टमेंट के सामने या फिर साइड में एक दुकान हुआ करती थी जो उस नैं नोल जना पे चान बड़ि तो उन्हों ने सरव दूकान से बात क्री तो यह इवला या पर यहार पहले जब मेरा मन पुछा जाए की पर्रेशन करने आया था जो मेरा मन बए तो अच्य सो लगता था अब हैं अभी मेरा मन अच्छा नहीं अधु नहीं लग रहा द़सक कि आपार्टमेंट में कि नूम नमबर नमर है 201 में रहता हूं तो धीक के तो सामने वाले बन्देयान में बोला कि आप महारे तो आपको पटा निया किमें अपको अब यहाidente सामने वाला बंद यहों बोले कि आपको इसके बारे में कुछ पता नहीं है तो अपने अंदर से कुछ ऐसा होता ने ठीक हैसी क्या बात है जो हमको नहीं पता आप हमको बता हो आप हमको बता हो तो भाइया ने का कि ऐसे हमको मुझे कुछ ऐसी कुछ बात नहीं पता तो जो सामने जुकान वाला था उसने वोला चलो कोई बात नहीं मैं आपको नेक्स दिन दूसरे दिन आप आराम से बता हुआ यह से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो पर रहता है अंदर से कि ठीक है मुझे बात जाननी है जानने जानने तो मुस्वर्म ने थोड़ा उनको फॉर्स किया और उस बंदे ने बात बता दी तुगानवले भीया ने यह बोला कि आप जब रहते थे तो इसके पहले यह फ्लेट खाली था और उसके पहले भी यहां पर एक लेड़ी और उसकी एक लड़की यहां पर रहा करती थी और लड़की जो थी अपनी कंपटिशन एक्जाम के प्रेपरेशन करने के लिए यहां आई हुई थी और यहां रहती थी तो यह कि उस टाइम क्या है कि डियू टो मेंटल स्ट्रेस वगरा कुछ भी होता है ना तो उसने वहाँ पर सुसैड कर लिया था बस ये बात और तो ये बात सुनती ही अचमबा उनको शोक हुआ या तो बहुत ज्यादा पैनिक कर गए थे तो उन्होंने अपने लेंडलोर्ड को उसल सच बोल देगी हां यह बत सच है लेकिन अफवा उड़ाते हैं लोग बाग तो आप टेंशन ना करें तो फोन कार दे क्योंकि बहुत ज़्यादा पैनिक हो गए तो उन्होंने फोन वगेरा कट कर दिया अब वहीं पे नीचे जो फ्लेट वगेरा है और महां पर कोई गाड फिप्टी फाइब तो सिक्स्टी यह मतलब थोड़ा एजएड उम्र का था अब जो गाड भीया है तो गाड भीया से उससर है गाड भीया के पास जाते हैं क्योंकि यार अब उनको वापिस उसी फ्लेट में जाना था और बजर रात का रात का टाइम था जब सामने वाले ब तो उन्होंने गाड भीया अब प्लीज मेरे साथ मेरे प्लेट में चल चलेंगे तो गाड भीया ने वोला आप क्या वही हो ना जो फ्लेट नम्मर टू-जीरो बन में रहते हैं तो उने उसली होता है कि अजए नहींने सुर आप ऐसे कोई दिक्कत नहीं अब ले चले जाओ कोई दिक्कत नहीं तो पर वो उनको लग रहा था थोड़ा मतलब अज़िए डर सा लग रहा था तो उन्होंने बोला पिन आप एक वाज चल चलो को मेरे साथ चल चलो में अपना सामन लेकर वापिस हाँ तो सामन लेकर के मतलब जैसे वह गाड तो जो अप्लेट के अंसर तो क तो आप क्या होता है कि दार तो बाहर खड़ा हो जाता है और वो अंदर जाना है फटाफट से जो भी सामन उनका हाथ में लेज़ों क्या की सामन याज विश्व भीक सवागिरा है फटाफट से नहीं बेक के अंदर रखा और वह एक मिनिट के अंदर अपना बैक पेक्र करक जो जरूरी सामान होते हैं जैसे बुक्स वगेरा हो गई उनके लिए जब वो पढ़ा रहे थे उस्ते तो बुक्स वगेरा जो भी काम की थी पटाफर से बैंग में रखी पैकिया एक मिनट के इंदर पटाफर से बखकर के बापस बाहर आ गया उन्होंने फोन किया कि कर दोस्त वगेरा कि को इस टाम उनके काफी अच्छे फ्रेंड्स वगेरा भी बन गए थे तो कि जो भी कि आज मैं तुमारे घर पर रहना चाहता हूं और जो सिन्यूरियर में तो महां पर आकर करके बता हूं कि मेरे साथ क्या क्या हुआ है तो उनके दोस्त नोब ठीक है तु तो यही एक उनके साथ इंसिडेंट हुआ था और ज्यादा कुछ है नहीं थाइंक्यू